रोंगटे खड़े हो जाते हैं, कह रहे थे कोई नहीं आता है, बस यही इंतज़ार करता रहता हूँ कि कोई आ जाए, जाना मत, घर मत जाना अभी।
आइए मैं आपको कुछ क्लिप सुनाने जा रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से, जिसमें आप देखिएगा मनीष कश्यप के चचेरे भाई ने उनसे मिलने गए तो क्या कुछ हुआ।
मैं, मेरे आँख से आंसू निकलने लगे, वो रोने लगे। बस बहुत हिम्मत करके हम दोनों बात करना शुरू किए हैं। बात कर दिया मैंने, घर के लिए कुछ नहीं किया है मैंने, जिस माँ बाप ने मेरे लिए इतना कुछ किया मैं उनके लिए कुछ नहीं कर पाया। मैं बस समाज बिहार, समाज बिहार।
जय हिंद दोस्तों। क्या हुआ, मनीष कश्यप की याद नहीं आती? दिल से निकल गए क्या? हाँ हाँ, मैं बिहार के लाल मनीष कश्यप की ही बात कर रहा हूँ। निकल गए दिल से, भूल गए उनके कर्मों को, उनके कारनामों को जो हम लोगों के लिए उन्होंने किया, बिहार के लिए किया, बिहार की अच्छी छवि के लिए किया। सब ध्वस्त हो गई क्या? बिहार के लाल कहे जाने वाले मनीष कश्यप इन दिनों जेल में किस हालत में हैं, क्या सिचुएशन झेलनी पड़ रही है उनको, वो भी क्या सोच रहे होंगे, किन लोगों के लिए मैं खड़ा हुआ था, किन लोगों के लिए मैं फाइट कर रहा था, सरकार से भी भिड़ गए वो, आज उनको देखने वाले कोई नहीं है। रोती है उनकी माँ, क्या कर बैठा मेरा बेटा। अच्छी खासी ज़िंदगी जी रहे थे वो, पैसा काफ़ी आ रहा था, यूट्यूब की कमाई है उनके लिए काफ़ी, लेकिन वो दिन रात मेहनत करते थे बिहार की अच्छी छवि के लिए। देखो यार, अगर कोई कार्य कर रहा है तो उसको सपोर्ट किया करो। खैर सरकारें तो आती जाती रहती हैं, लेकिन ऐसे कारनामों करने वाले हमेशा हम लोग को नहीं मिलेगा। अगर मेरी बातों से सहमत हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सपोर्ट में आइए मनीष कश्यप के, ताकि उन पे जो धारा लगी हुई है वो हटे। हम लोग मांग करेंगे कि सरकार उनको छोड़ दे। काफ़ी कुछ किया है यार मनीष कश्यप ने बिहार के लिए, अपना बिहार की अच्छी छवि के लिए, और आज वो जेल में काफ़ी दिनों से बंद हैं और ऐसा बताया जा रहा है कि पता नहीं कब छूटेंगे। कोई कोर्ट का केवल तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिल रहा है दोस्तों। यही होगा क्या अच्छे कर्मों का फल? माँ के हजार कोशिश करने पे, हजार बात बोलने पे भी वो अभी तक शादी नहीं किए थे, ताकि आगे चल के उन्हें अगर राजमंत्री बनना पड़े, विधायक बनना पड़े, एमएलए बनना पड़े, मुखिया बनना पड़े राज्य का, तो अपने परिवार में उलझे ना।
गलती कर दिए हैं कि वो उन्होंने अपना फील्ड में राजनीति घुसा दिए, वो भी हम लोग के लिए ही किए हैं, बिहार के लिए ही किए हैं, लेकिन काफ़ी बदतर स्थिति है उनकी अभी जेल में बंद होना।
कह रहे थे कि बताना मत किसी को, हफ्ते में दो दो दिन तक खाना नहीं खाते हैं।
दोस्तों, तो ये क्लिप आपको कैसी लगी? अगर दिल में थोड़ी सी भी मनीष कश्यप के लिए, इस बिहार की अच्छी छवि के लिए, जो छवि बनवा रहे थे मनीष कश्यप अपने दिन रात मेहनत करके, काफ़ी लोगों के लिए हेल्पर साबित होते थे वो, हेल्पफुल, काफ़ी लोगों की मदद किए हैं वो। खैर जो भी है, अगर आपको अच्छा लगे तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए और मनीष कश्यप के सपोर्ट में आइए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।